ओम शांति बावा एंड ओल डिवाइन सोल्स। ओम शांति तीन जन्वरी उठते ही याद करेंगे मेरे बावा जैसा स्रेष्ट भी कोई नहीं और मेरे जैसा भाग्यवान भी कोई नहीं। उठते ही यदी हम प्रभू प्राप्तियों के गीत गाने लगें। उठते ही हम यदी अपने मीठे बावा से प्यार से बाते करने लगें। तीसरा दिन बावा से वर्दान लेते रहें और विशेश रूप से एकांत लेकर स्वचिंतन भी करें। क्या है मेरे जीवन का लक्स। अपने से बाते करें। क्यों आए हैं हम बाबा के पास। क्या हम वही कर रहे हैं। जो हमें कर लेना चाहिए और अपने में रड़ता पूर्वक एक सुन्दर संकल्प कर दें। जनम जनम से जो कुछ करने की मन में आश थी वो पूरी कर लेनी है। भगवान स्वयम हमें सब कुछ देने आया है। हमें उससे सब कुछ ले लेना है। ऐसा नहो जब हम इस अंसार से जाएं। जब हम 84 जनमों का खेल पूरा करके अपने धाम जाएं। तो हमें कुछ असंतोस हो, हमें कुछ अप्सोस हो, हम गीत गाते जाएं। वहा बाबा वहा, वहा मेरा भग्य वहा, मैंने बाबा से सब कुछ पा लिया। ऐसा सुन्दर चिंतन एकांत में हमें करना है। और स्वयम को स्वयम ही लिफ्ट देनी है। स्वयम को स्वयम आगे बढ़ाना है। स्वयम का स्वयम ही टीचर वन्याना है। ये समय भग्यवान आत्माओं को ही मिलता है। ये प्रभू मिलन परमसो भग्यसाली आत्माओं को ही प्राप्थ होता है। हमें प्राप्थ हुआ है। हम इसका भरपूर फाइदा उठाएं। मुझे ये देहे छोड़ कर घर वापिस जाना है। मैं लाइट हाउस माइट हाउस फरिष्टा हूँ। मुझे बाबा की सेवाएं भी वर्दानी स्वरूप से करनी है। आज विशेश रूप से ध्यान दें। अपने को तयार करें वर्दानी रूप से सेवा करने के लिए। लोग सामने आएंगे विघन लेकर। कहेंगे आप हमारे विघनों को नस्ट कर दो। दुखी आतम या रही हैं, आप हमारे दुख हर लो, आप ही हमारे इश्ट देव हो। तो हमें अपने इस देव स्वरूप में स्थित हो कर। और बाबा से हमें जो वर्दान मिला है विघन विनासत का। उसको जागरित करके उसको इसमर्ती में लाते हुए उसको एक्टिवेट करते हुए हम सभी के विगनों को नस्ट करें अब ये सेवा हमें प्रारंब कर देनी चाहिए सामने लोग आएं द्रस्ती दें सुन्दर संकल्प करें उन्हें आत्मिक द्रस्ती से देखते हुए और इसका परिणाम देखें कितनी सुन्दर रिजल्ट इसकी हमारे पास आती है तो डीप साइलेंस में रहेंगे हम पूरा दिन बहुत सुन्दर अवसर है भगवान राजी हुआ है उससे सब कुछ पाने का गॉल्डन अवसर है ये मेश न हो जाए हमसे चूक न जाए तो आज सारा दिन हम अभ्यास करते रहेंगे चूरासी का खेल पूरा हुआ देखेंगे हम कैसे सत्युक में आये थे क्या थे हम वहाँ च्छन बीटते गे दिन बीटते गे मास बीटते गे वर्स बीटते गे कल्युक के अंत में आगे और अब हमें सब कुछ छोड़ कर घर वापिस चलना है और बैठेंगे अपने श्यानती धाम में जाकर और श्यानती धाम की गेन श्यानती का अनुभाव करेंगे ओम श्यानती कहाया भी खाज नो यणिध्स भाव